अपने दल्पत युग अर्वाचीन युग ने मानवा जही रहा ची ने दल्पत राम ने आपने जान्या के गुजराती सहीत्यमा नव बाबतों इवी छे के जे दल्पत रामें पहली रह ची थी अवे दल्पत रामनू आ पूछणू के वाई हकीकत मा तो आ अंग्रेजी से अंग्रेजो वती भारत मां कलेक्टर तरिखे सव प्रतमें अम्दावादायेला ने अम्दावादाया पछी दल्पत रामने मड़या दल्पत रामें इतलो बदो निशनात के पहली ज मुलाकात मां फार्बस सहिब ने पोता ना करे लिदिला फार्बस सहिब एमने इतला बदा आसिक थे किया कि जोआ जाये ता दल्पत रामने साथे लई जाये इतले एनी बात करी है अबे अपने टाट कर देशो चालो तो दल्पत राम बटा फार्बस सहिब नी बदली त्या दल्पत्राम एमनी साथे कलेक्टर होवा थी जाहर जन्ता ने एक भाषान आपियू अकर्षक भाषान इटले तो बटा दल्पत्राम नू नाम पड़ियू छे सभा रंजनी कभी सभाने यू मनुरंजन पिरसीदे सब्दों बड़े के आम जन्ता मंत्र मुग्द थाई जती ये वक्ते भावी बेड़ी माटे दल्पत्रामे जे व्याख्यान आपियू जाहर मा एनाती प्रभावक थाई ने आम जन्ताई इटलो बटो फाड़ो आयो के सव प्रथम गुजरात नी पहली लाइबरेरी इस्वीशन अढ़ार सो पचास मां सूरत मां स्थपाई दल्पत्राम और फार्बस साहिब ना संयुक्त प्रयास हो थी एनू नाम छे एंडूज लाइबरेरी जे गुजरात नी पहली लाइबरेरी गणाईच आ सिबाए दल दल्पत्राम में आने फार्बस साहित्य ना तो घणाबदा कार्यों करया चा एना कार्यों ने आपड़ा अगड़ जोई ए पहला फार्बस साहिब नी थोड़ी विगत जोई लेए तो अरवाचीन युग नो दल्पत्राम साथे नो कभी केवाए अलेक्जांडर फार्बस एनो समय लगबग बतावे चे बटा अधार सो एक्वीष अवे एमनु जन्मस्था लंडन एमनु मूड पूरु नाम एलेक्जांडर किनलोग फार्बस अवे एमने साहित्यकारों ने विवेच्चको तरप थी मडेलू बिरुच छे गुजराती साहित्य नो परदेशी प्र पान एमने आपड़ा गुजरातियों नी जे सेवा करी चे अन्य गुजराती माटे जे प्रहात्नों करया चे ये बहुज प्रसंस निया चे एमना केटलाग प्रहात्नों जोई है तो कभी दलपत्रामनी मदद थी इस वीशन अधार सो अड़तालिस मा एमने गुजरात वर्न विध्या सभाना नामे क्रमिक विकास ठतायनू नाम बदलानू रुपांतरी थाई अन्य गुजरात विध्या सभातरी के आजे कारे रच चे अन्य प्रख्याती जो लुकुप्रत्य एमनी लागणी जो तो एमना नामनी साधरामा फार्बस बजार आवेली चे आजे पन अन अन्य जो आजे पन साधरामा चालू चाह अन्य पटां हंगरे जी होवा चाताय एमने गुजराती मा एक पुस्तग नी रचना करी चे अन्य नाम छे रास माला भाग एक बे भार्बस साइब ने दलपत्रामें अमदावादाया अन्य हिरालाल सेथने मढ्या हिराल सेथने मढ अम्दावाद में सहित्यना विकास माटे जे दल्पत्रा में रजुवात करी। एले हिराभई तरब थी जे दान मढईू एमा हिमा भई इस्टीटूट नी स्थापना करी। अन्य जे अत्यरे हाल नीटिव लाइबरेडी तरीके ओडखाई अब अची दल्पत्रा में फार्ब अधिन तम्हें बेहनु मते काई नती करिऊ। बागी समात सिवा बव करी। तो मारी इच्छा से के तमारो बेहनु ना विकास मा काई फालो हो जोए। तो दल्पत्रा मना वक्ते वेधी खूसतीने हरकूवर सिठानी है। ए वक्ते त्रोण हजानु दान आपियों अन्य पचास मा स्थापाई। आवा बदा घणा काम फार्बेश साहिब ना छे। अन्य फार्बेश साहिब पची अध्दल्पत्रा युगना बेचा ना ना कभी उखेवाई ना पर जेहनों पन गाहिनों दानों जम जमाती लावी दे। इवा किटलक साहित्य कारों छे। गुजराती नी किटलिक बाबतों विशिष्ट रीते आपन ने पूरी पाड़ी छे। ने हमा पहलों नाम आवेचे दासी जीवन नूं दासी जीवन बटा एम ना जीवन समगर जीवन दर्म्यान ए पूरूस होगा छेता है ए स्तुरी नी जमाज भरतिया छे। अन्य क्रस् अन्य आरीते हमने आखुज जीवन भक्ती माँ पसार करेलू। शुराष्ट माँ एमना जे पदो छे। एक कटारी नामे उडखाए छे। ए पदो माँ इटली विधकता छे। जीवन नी वास्तविकता मानस ने दील ने दिमाग होएने कटारी नी जेम भागे एना सब्दो इवा दासी जीवन नाचे। अन्य एमने जे एक भजन रच्यू चाहे। आ शरीर रूपी बंगलों। तो ए भजन पन इटलू बदू प्रक्यात छे आजे पान। इकज रचना थी दासी जीवन अमर थे जाईवू एनी रचना चे। पेला आपने एने जोई लिए। आपने बंगलों। आपने बताई जाए छे दासी जीमान। पूता नी जातने में समझाय। एम चाहूद भुवन्ना स्वामी नी पत्राणी गणी। जाप जातना सनगारों थी पोता नी जातने सजावता अने क्रस्ता भगवान आगण रजू करता। आपने बंगलों। आपने बंगलों। आपने में बताई परिक्षा में पूछवियों। तो आपने एकज पंक्ति यह नी बवजानी थी अने पुछी सकाय। आपने शाथे गुजराती शहित्ये ना हीतियास्मा सव पहली ौछने आपी। कोणे आपी। नंद संकर मैता है। इत्यासिक नवल कता। प्रतम लखनार गुजराती साहित्येनों कोई साहित्यकार होई तो एचे नंद संकर मैता एनी साथेज आपने भणी लेवो पड़े इनु पूरु नाम छे नंद संकर तुड़जा संकर मैता जन्मस्थर सूरत एमने बटा विवेचको ने साहित्यकार उपतरप्ती मडेलू उ सथी से एड आप्सटर जन्मा तारीक 1214 16 apparent self 35 खिव और 2565 खिव पानेद्म पूरु यह सूरत नात्रॉण नौस नौ आपनारा एनौनार मिवेचको के सरस्या व्यक्ष्क्रापिती के सूछत ना थ्राण नंव नंद संकर और मैताए यह श्यारे आर्राय कर नगेलों लख़ यह पहला एमना सहित्यना सर्जनती प्रभावित्थेईने एमने एक बिरुद मडे लू राव बादुर नो खिताब एमने एनायत थयो हतो बटा अधार सोने सित्योतेर मां सौथी नानी वय दिल्ली दर्बार मां विशीष्ट सन्मान साथे एमने राव बादुर नो खिताब प्राप्त थयो हतो गुजराती भासानी प्रथम आईतियासिक नवलकता करन गेलो एमने अधार सोने छासट मां लखिया थी बटा किटलिक वार प सौवर्धिन्राम जोसी सो ब्यवकैक करता हाता अभी रित वें प्रस्न पूचा है तो आपने नवीचे बदू जानता हुठ अब अफिष्ट पर बदू बदू लाकषिर ना ओधाए तो शी कार्थि अपने नाम ध़ए तो य रिते नंद शंकरणों प्रस्नreens कॉचा है कि क सो व्यवसाय करता है तो एना बेमुद्धा पन आपने बताऊं तो ये धंधु कामा मामलद्दा रहता अने कच्छ राज्यना वैवटदार तरीके पने अमने सेवाओ आपे लिए आयमनो व्यवसाय इस शिवाए एक महत्वनी नोत्तमने बताऊं अधार सोने शासट मा गुज किरातनो छिलो राजपूत शासक करण वागिला अने दिल्ली सल्तनतना सुल्तान अल्ला उदीन खलजी वच्ची ना युधनू वरनन अधा हमा कन्फिजन पेदा करेवा बे नवल का था हूँ एका पेली नवल का था अने एक अपड़ी गुजराती सहित्यनी महा नवल का थ सारस्वती चंद्रो बन्यमा एक पात्र सामान्या था है गुण सुंदरी गुण सुंदरी जोड़े गुद्धिधन के लक्ष्मी नंदन बतावे तो सारस्वती चंद्र बतावानी आपड़े विकल्मा थे पड़ गुण सुंदरी जोड़े माधव मंत्री के केशव बताव तो आपने करण ढहलो दर्शावानी रहे ज़े अवे परिक्षाम बटा तल्लाटी नी परिक्षाम एक सरस्वधी चंद्रमाधी पुझाड़ुतु के अलग किसोरी पात्रों कई नवलकथानू छे तो आपने दर्शावी दू तो मेन पात्रों माध्व मंत्री, केषव और तूंक माँ सव प्रथम परिक्षाम माटने जरूरी मुद्धो कोई हो है तो गुजराती साहित्यनी पहली नवलकथा कई और अने एनो सर्जक कौन तो पहली नवलकथा करण घेलो और अने एनो सर्जक नंद संकर आप ये मुद्धाज आपड़ा मगजमानों दावा जुई खर प्ला है जाड़ साहिते ओा जब सकति विल्ग कुमुमाप मझी नवलकट क्वेइलbeर और आपक है कि वलकद कर ये वलकद ऐसे खायलकव